विशु पर्यावरन दिवस की करेंगे, हर एक साल पाच जून को विशु पर्यावरन दिवस मनाय जाता ताकि लोग पर्यावरन सन्रक्षन के प्रती जागरूखो सके, इस मौके पर कई जगों पर कारिक्रमों का अयोजन किया गया वीशो पर्यावरण दिवस के मौके पर जमशेदपूर के पारड़ी में स्मृति वन के अदार्शिला रखी गई स्वास मंत्री बन्ना गुपता ने इस मौके पर अपने पिता के स्मृति में फल्दार पौते लगा कर इस पार के विकास की निव रखी मंत्री बन्ना गुपता ने इस मौके पर कहा कि जिस तरह से जलवायू परिवरतन हाल के दिनों में हुआ है ये वनों के सिबटने की वज़त से पैदावा दूस प्रभाव है ऐसे वक्त में जार कंड पर्यवन सनरक्षन के दिशा में एक प्रेणा स्रुत बना हुआ है दूसरे राज्यों और दूशे दिशों को भी ये सोचने की ज़बरत है सब लोग अपने वन को सनरक्षन करना है इसका मतलब है कि इंसान को सनरक्षन करना है और ये अच्छी परंपरा होगी मैं तो ये कहूँगा एक कदम बढ़के कि जिस भी घर में जब बेटी का जनम हो और उसके पास यदि थोड़ी सी भी जमीन हो तो उसको पांच फलदार पेड़ लगा देने चाहिए वो फलदार पेड़ी ही बेटी को भी पाल लेंगे और वन और संपदा की भी संदक्षन हो जाएगी और लोगों को एक जीने का सहरा भी हो जाएगी इस मौके पर डेफो ममता प्रेदर्शी ने कहा कि स्मृति उद्यान के जरे जहां परेवन सरक्षन हो सकेगा वही लोग अपनों की याद में यहाँ पेंड लगा कर उनसे जुड़ी यादों को हमेशा के लिए जिन्दा रख पाएंगी के साथ नहीं है लेकिन फिर भी वो कहीं न कहीं हमारे दिल से जुड़ेवे हैं उनको जिन्दा रखने की एक कोशिश है एक प्रयास है ये पौधा जो उनकी याद में उनकी स्मृति में लगाया जाएगा ये जिस तरह बढ़ता चला जाएगा उस तरह हमारी यादे भी सु क्योंकि हम लोग प्रत्वी की आदमी है और आज हम लोग मेरे पापा और महमी हैं वो दोनों गुजर गए हैं तो उनके यादकार पर हम लोग एक कटल का पेड हम लोग अपने बेटा का हातों से लगा है प्रयावरण दिवस के मौके पर जहारकन सरकार में महिला बाल विका समाजी सुरक्षा इभाग की मंत्री जोबा माजी चकदरपूर में सोनुआ प्रकंट पहुंची थी और यहाँ प्रकंट का रालम उन्होंने पौदर उपन किया न्यूस 11 भारत के लिए जमशेद्पूर से प्रभाद के साथ चकदरपूर से रुपेश की रिपोर्ट